Hello students, welcome to foundation learning. मेरा नाम है rohit singhal और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं बायोलॉजिकल असेट्स। इसका स्टैंडर्ड नंबर है IAS 41 और ACCA SBR के अकॉर्डिंग डिस्कस करेंगे। मींस हाईएस्ट लेवल अपन डिस्कस करने जा रहे हैं। बायोलॉजिकल असेट्स को शॉर्ट में लिख देते हैं बी ए। बायोलॉजिकल असेट्स क्या होती है? लिविंग प्लांट या फिर लिविंग एनिमल, इसे हम कहते हैं बायोलॉजिकल असेट्स। पहले स्टूडेंट्स कोई भी स्टैंडर्ड नहीं हुआ करता था बायोलॉजिकल असेट्स को लेके, ठीक है। और स्कूल्स में अगर आपको याद हो तो अपन सिंपल इसको लाइव स्टॉक दिखा देते थे। लेकिन होता क्या है इस केस में, बायोलॉजिकल असेट्स के केस में अकाउंटिंग इश्यूज आते हैं बहुत सारे। जैसे अब कोई भी, कोई भी एनिमल होता है, ठीक है, इनके आगे ऑफ स्प्रिंग्स पैदा होते रहते हैं। जैसे काऊ है तो काऊ का काफ आगे पैदा होगा, तो कैसे उसकी अकाउंटिंग करें अपन? वो तो अपन परचेज करके नहीं लाए हैं, वो तो अपन को काऊ ने ही अपने पास दिया है, ठीक है। आगे जो बछड़ा होता है उसे जिसे अपन कहते हैं वो पैदा हुआ है। ऐसे कोई भी जानवर हो सकता है, कोई भी एनिमल हो सकता है, ठीक है। या फिर कोई प्लांट है, सपोज करो कोई ट्री है, अब ट्री कई साल तक फल देता है, ठीक है, और कई साल तक फल देता रहता है, उसको अपन सेल करते हैं, लेकिन ट्री को अपन काट नहीं रहे हैं, तो कैसे अकाउंटिंग करी जाए? क्लियर? तो इनमें तो कॉस्ट वगैरह निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है, इसीलिए स्टैंडर्ड बनाया गया बायोलॉजिकल असेट्स। तो बायोलॉजिकल असेट्स को समझने के लिए सबसे पहले आप ये दिमाग में बिठा लो, बायोलॉजिकल असेट्स जो है वो एक तरीके से फेयर वैल्यू पे बेस है, fair value less cost to sell, पूरा स्टैंडर्ड इसी पे बेस है। बोलता है कि आप बायोलॉजिकल असेट्स जितनी भी होगी, जितने भी लिविंग प्लांट एनिमल होंगे, सबको किस पे मेजर करोगे? Fair value less cost to sell पे मेजर करोगे, चाहे वो इनिशियल मेजरमेंट हो चाहे वो सब्सिक्वेंट मेजरमेंट हो, और सीधा प्रॉफिट पी एंड एल में दिखाओगे। ये पूरे स्टैंडर्ड का क्रक्स है, ठीक है। आप ही कह लो कि मैंने आपको नेक्स्ट एक घंटे की जो आगे की चीज़ें हैं वो सारी अभी बता दी एक सेकंड के अंदर, एक लाइन के अंदर के पूरा standard fair value less cost to sell पे है बेस, इनिशियल रिकॉग्नाइजेशन हो चाहे सब्सिक्वेंट रिकॉग्नाइजेशन हो, ठीक है। और एक दो छोटी छोटी चीज़ें याद रखनी है कि जैसे क्या इस स्टैंडर्ड के अंदर कवर नहीं होता है। तो देखो अपन बात करते हैं सबसे पहले प्लांट्स को लेके, प्लांट्स एंड एनिमल्स को लेके, ठीक है। फिर अपन बात करेंगे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को लेके, और थर्ड अपनी छोटी सी बात रहेगी लैंड को लेके, एग्रीकल्चर लैंड को लेके। ये तीन चीज़ों पे अपन डिस्कशन करेंगे। प्लांट्स और एनिमल्स की फर्दर दो कैटेगरी डिवाइड होगी, बियरर प्लांट्स और plants other than bearer plants. अभी सब पता लग जाएगा आपको, बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। एंड ऑब्लिक लगा के लिख देता हूँ ऑल एनिमल्स। देखो प्लांट्स और एनिमल्स, सबसे पहले यहाँ से डिस्कशन चालू करते हैं। प्लांट्स और एनिमल्स को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया, क्या क्या, बियरर प्लांट्स और ऐसे प्लांट्स जो अदर देन बियरर प्लांट्स हैं वो अलग कैटेगरी है, या फिर सारे के सारे एनिमल्स। एनिमल्स में मैंने कोई क्लासिफिकेशन नहीं किया। बियरर प्लांट्स क्या होते हैं? बियरर प्लांट्स ऐसे प्लांट जिसकी लाइफ मोर देन वन ईयर होती है, जो हेल्ड नॉट फॉर सेल होते हैं। मतलब ये सारी कंडीशन पूरी होनी चाहिए, केवल एक कंडीशन नहीं कि लाइफ मोर देन वन ईयर है, ये दोनों कंडीशन एक साथ पूरी होनी चाहिए, ठीक है। एंड इट इज नॉट, चलो छोड़ो, आप ये दो पॉइंट ही याद रख लो, ठीक है ना। अब एग्जाम्पल क्या है इसका भाई, ऐसे प्लांट जिसकी लाइफ एक साल से ज़्यादा है, या फिर सॉरी या फिर नहीं, और हेल्ड नॉट फॉर सेल, ठीक है ना, ये दोनों कंडीशन एक साथ पूरी होनी चाहिए। अब इसमें क्या आता है एग्जाम्पल, जैसे कोई भी ट्री है जो फ्रूट गिविंग, गिविंग ट्रीज हैं, ज़्यादातर वो सारे ये होते हैं फ्रूट्स गिविंग ट्रीज। भाई ऐसे पेड़ जो फल देते हैं उनकी लाइफ क्या होती है ज़्यादातर की एक साल से ज़्यादा। और अपन कभी भी पूरा पेड़ नहीं काटते, अपना ऑब्जेक्टिव क्या है, फल तोड़ के बेचना, ठीक है ना, ये ऑब्जेक्टिव होता है। एग्जाम्पल जैसे मैंगो ट्री। अब मैंगो ट्री आप क्या करते हो, कोई भी पर्सन मैंगो ट्री होगा तो वो कैसे पैसे कमाएगा उस मैंगो ट्री से? वो क्या पेड़ काटेगा, लकड़ी काट के बेचेगा? नहीं, उसका है ऑब्जेक्टिव जो ये मैंगोज आ रहे हैं, ठीक है, उनको वो बेचता रहेगा। ड्राइंग मेरी थोड़ी ख़राब है, ठीक है, तो ये जो मैंगोज हैं इनको बेचेगा वो, और उससे वो कई साल तक पैसा कमाएगा, क्योंकि आपको पता है मैंगो ट्री की लाइफ मोर देन वन ईयर होती है। ऐसे ही सर और क्या, grape vine yard. Grape vine yard क्या होता है भाई, पेड़ ही है एक तरीके से जिसपे ग्रेप्स आ रहे हैं ना, ग्रेप्स के गुच्छे होते हैं बेसिकली, आपने देखा होगा। तो ग्रेप्स के गुच्छे आते हैं और ये जो ग्रेप्स के ट्री होते हैं बेसिकली इनकी लाइफ बहुत ज़्यादा होती है, मतलब 15 20 25 साल के आसपास, ठीक है। ये ग्रेप वाइन यार्ड इतने टाइम तक चलते रहते हैं। तो अब इससे मतलब क्या है, बियरर प्लांट्स क्या होते हैं बेसिकली समझना, ये एक तरीके से अगर आप फीलिंग लेके देखोगे ना तो एक तरीके से प्लांट एंड मशीनरी की तरह काम कर रहे हैं। ये कैसे काम कर रहे हैं? प्लांट एंड मशीनरी की तरह, क्योंकि जैसे प्लांट एंड मशीनरी की लाइफ ज़्यादा होती है और उसको अपन बेचने के लिए नहीं खरीदते, ठीक है ना, उससे हम क्या करते हैं, प्रोडक्शन करते रहते हैं, हेल्ड फॉर यूज। वैसे ही बिल्कुल same to same bearer plants है, ठीक है। और आपको पता है बियरर प्लांट्स मतलब कोई भी प्लांट एंड मशीनरी होती है वो कहाँ पे क्लासीफाई होती है, IAS 16 में, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में। तो मतलब मैंने बायोलॉजिकल असेट्स IAS 41 के अंदर बोल दिया स्कोप बताते समय कि भाई बियरर प्लांट्स तो बायोलॉजिकल असेट्स में नहीं आएंगे, मतलब IAS 41 में क्लासीफाई नहीं होंगे, इस स्टैंडर्ड में क्लासीफाई नहीं होंगे। ये कौन से स्टैंडर्ड में क्लासीफाई होंगे? IAS 16 में। क्यों? क्योंकि बेसिकली एक तरीके से प्लांट एंड मशीनरी है, ठीक है ना। अब जैसे पपाया ट्री होता है, पपीते का जो पेड़ होता है, अब हमारे कई लोगों के घरों में लगा हुआ है ना, तो आप देखो उसमें हर साल पपीते आते रहते हैं। कोकोनट ट्री होता है, कई साल तक देता है वो भी कोकोनट्स। तो अपन का ऑब्जेक्टिव कोकोनट पेड़ को काट के बेचना नहीं है, जहाँ से आप बेचेंगे तो क्या बेचेंगे, कोकोनट तोड़ के बेच देंगे, ये ऑब्जेक्टिव होता है, ठीक है। बट जो पेड़ है, पेड़ जो ट्री है, वो ट्री किधर जाएगा, ट्री को माना जाएगा प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, और वो IAS 16 में क्लासीफाई होगा। हाँ, अब एक बात इसमें और समझने वाली है, IAS 16 में क्लासीफाई होगा तो इससे क्या फर्क पड़ेगा सर? IAS 16 में अगर आपको याद हो तो इनिशियल मेजरमेंट किस पे होता है? IAS 16 में इनिशियल मेजरमेंट किस पे होता है बताओ? कॉस्ट पे। और सब्सिक्वेंट मेजरमेंट किस पे होता है? या तो कॉस्ट पे हो सकता है या फिर रिवैल्यूएशन मॉडल हो सकता है, वो एंटिटी की मर्जी है, ठीक है। रिवैल्यूएशन मॉडल होगा तो प्रॉफिट को ओसीआई में डाल दिया जाता है, वरना कॉस्ट पे होगा तो कॉस्ट में डेप्रिसिएशन, इंपेयरमेंट लॉस वगैरह लेस करते हैं, ठीक है। IAS 16 अपन डिस्कस नहीं कर रहे, वो ऑलरेडी अपन पढ़ चुके हैं, ठीक है। एक और चीज़ यहाँ पे याद रखनी क्या, मैंने कहा ये पेड़ जो है कई साल तक जो फल देगा, इसको मैंने कहाँ डाल दिया, कहाँ क्लासीफाई कर दिया, IAS 16 में, ठीक है सर, बहुत बढ़िया। लेकिन इसके ऊपर जो फल आ रहे हैं, जो मैंगोज इसके ऊपर आ रहे हैं एग्जाम्पल के लिए, वो मैंगोज जो हैं वो IAS 41 में ही क्लासीफाई होंगे, मतलब बायोलॉजिकल असेट्स में ही क्लासीफाई होंगे, ठीक है। ये बेसिकली क्या है, ग्रोइंग फ्रूट्स है, तो अभी इनके ऊपर क्या लगेगा? IAS 41। Sir IAS 41 लगने से क्या होगा? ये बुक्स में इनिशियल मेजरमेंट कैसे होगा इसका? Fair value less cost to sell, fair value less cost to sell, ऐसे इनिशियल मेजरमेंट होगा, ठीक है। तो इसके ऊपर अब जैसे मान लो मेरा बहुत बड़ा एक खेत है, ठीक है, फार्म है बहुत बड़ा, और उसमें हज़ारों एप्पल के पेड़ लगे हुए हैं, एप्पल नहीं सॉरी मैंगो के पेड़ लगे हुए हैं, ठीक है, एग्जाम्पल एक ही रखते हैं। तो मैंगो के पेड़ लगे हुए हैं बहुत सारे, और उसमें बहुत सारे मैंगोज आ रहे हैं, ठीक है। अब मैं देख देख के बड़ा खुश हो रहा हूँ क्या कि यार ये जो मैंगोज है ना इतने सारे हैं, इनको अगर मैं बाज़ार में बेचने जाऊँगा तो 10 लाख मिल जाएँगे आज की तारीख में, आज की डेट में 10 लाख मिल जाएँगे। बट बेचने में क्योंकि कोई कमीशन लेगा पर्सन, कोई ट्रांसपोर्टेशन खर्चा लगेगा, तो 10,000 का बेचने में खर्चा हो जाएगा, तो 9,90,000 मुझे मिल सकता है पैसा। तो ये स्टैंडर्ड क्या बोलता है, आप ग्रोइंग फ्रूट्स को fair value less cost to sell पे मेजर करोगे। अब सोच रहे हो वरना कैसे मेजर करें इसको? अगर आप बोलो नहीं नहीं सर IAS 16 में ले जाओ, कॉस्ट पे दिखा दो, पॉसिबल नहीं है, इनकी कोई कॉस्ट नहीं होती है, ठीक है ना, कि एक मैंगो की कॉस्ट निकालने बैठ गए अपन, क्या मैंगो उगाने में कितना खर्चा आया था। IAS 16 ज़्यादा से ज़्यादा इस ट्री पे अप्लाई होगा, बट इन मैंगोज जो अभी पेड़ पे हैं, लटके हुए हैं अभी तक पेड़ पे, उन पे क्या अप्लाई हो रहा है? IAS 41 बायोलॉजिकल असेट्स ही अप्लाई हो रहा है। सर जिस दिन ये मैंगोज तोड़ देंगे, तोड़ने को क्या बोलते हैं? हार्वेस्ट करना, डिटैच करना, है ना, ठीक है। जिस दिन अपन ये तोड़ेंगे मैंगोज, तब भी IAS 41 अप्लाई होगा। बस तोड़ते ही इसको क्या बोलेंगे? मैंगोज को एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बोला जाएगा। तोड़ते ही मैंगोज को क्या बोला जाएगा? एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बोला जाएगा। बट कोई फर्क नहीं पड़ेगा अकाउंटिंग में, क्यों? क्योंकि अभी भी ये fair value less cost to sell पे दिखाए जाएँगे, ठीक है ना भाई। जब ये पेड़ पे मैंगो टंगे हुए हैं तो मैंगो जो हैं अभी भी IAS 41 में, जब वो पेड़ पे हैं तब तो उसे ग्रोइंग फ्रूट्स बोल दिया अपन ने, ठीक है, और ये fair value less cost to sell पे दिखा दिया, मान लो 9,90,000। अब कुछ टाइम बाद अपन ने तोड़ा इनको, ठीक है, तब तोड़ते ही इसको क्या बोलेंगे? एग्रीकल्चर प्रोड्यूस। और तब भी इसको कितने में दिखाएँगे? Fair value less cost to sell. मान लो उस टाइम पे फेयर वैल्यू है 11 लाख हो गई, और टेन थाउजेंड का खर्चा आएगा बेचने पे जाएंगे तो। <clears throat> तो बुक्स में कितने का दिखाएंगे, टेन लाख नाइन्टी थाउजेंड का रिकॉर्ड करेंगे। और ये नाइन लाख नाइन्टी थाउजेंड और टेन लाख नाइन्टी थाउजेंड इसके बीच का जो डिफरेंस है वो वन लाख का जो प्रॉफिट है उसे पी एंड एल में डाल देंगे। मतलब ऐसा नहीं है कि ओ सी आई वो सी आई का चक्कर नहीं है, IAS 41 में कोई ओ सी आई का चक्कर नहीं है, सीधा प्रॉफिट उठा के पी एंड एल में डालो। <clears throat> समझ रहे हो क्या बात को? सीधा प्रॉफिट उठा के पी एंड एल में डालो। ये स्टैंडर्ड एग्जाम में बहुत कम पूछा जाता है, लेकिन जब पूछा जाता है तो स्टूडेंट के कॉन्सेप्ट बहुत हिले हुए रहते हैं इस टॉपिक को लेके। हालांकि ये टॉपिक एफ सेवन में भी कंप्लीट था, <clears throat> एफ सेवन में जितना है उतना ही SBR में है, तो कुछ नया नहीं पढ़ेंगे अपन, सारा का सारा सब सेम ही है। <clears throat> थोड़ा सा गला बैठा हुआ है, है ना। अच्छा, तो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस जो है वो अपन किस पे दिखाएंगे, fair value less cost to sell, ठीक है। ट्री IAS 16 में इनिशियल मेजरमेंट कॉस्ट पे, सब्सिक्वेंट मेजरमेंट चाहे तो ऑप्शन होता है कॉस्ट या रिवैल्यूएशन। रिवैल्यूएशन होगा तो प्रॉफिट ओसीआई में जाता है, IAS 16 property plant and equipment. Growing fruits fair value less cost to sell पे दिखाएंगे। <clears throat> इनिशियल मेजरमेंट हमेशा fair value less cost to sell, subsequent measurement भी fair value minus cost to sell, ठीक है। अब अगर आप मेरे से पूछो सर इसकी एंट्री क्या पास करेंगे, जैसे मान लो हमने पेड़ पे जो है ट्री, अ, मैंगो फ्रूट्स लगे हुए देखे, मैंगोस लगे हुए देखे और हम देख के खुश हो गए कि यार नाइन लाख नाइन्टी थाउजेंड मिलेंगे, है ना। पहले तो वो कच्चे थे तो हमने अपनी बुक्स में दिखाए नहीं, अब पक गए तो हमने दिखा दिए। तो एंट्री क्या पास करेंगे इसकी, एंट्री पास करेंगे biological assets account debit to P and L. <clears throat> कितने से, नाइन लाख नाइन्टी थाउजेंड से, है ना। देखो गजब का स्टैंडर्ड, सीधा प्रॉफिट किधर बुक करवा लिया, पी एंड एल में। और जब अपन ने इसको डिटैच कर दिया, पेड़ से तोड़ा हार्वेस्ट, तब इसका नाम चेंज कर दिया, बस एग्रीकल्चर प्रोड्यूस अकाउंटिंग तो वही है, fair value less cost to sell, है ना। और eleven lakh minus ten thousand, ten lakh ninety thousand, फिर वापस से entry biological assets to P and L, कितने से, <clears throat> एक लाख से, ठीक है। अब जब इसको मार्केट में बेचने जाएंगे, अब मैंगोज को जब मार्केट में बेचने जाएंगे तब ये मैंगोज हमारी क्या बन जाएगी, इन्वेंट्री। ये मैंगोज अब एग्रीकल्चर प्रोड्यूस नहीं कहलाएंगे, अब ये मैंगोज का नाम चेंज करके क्या करेंगे, इसको नाम कर देंगे इन्वेंट्री। इन्वेंट्री है हमारी, बेसिकली इन्वेंट्री कहलाएगी ये, ठीक है। और इन्वेंट्री की जो कॉस्ट होगी I S टू के अकॉर्डिंग, I S टू लगता है इन्वेंट्री पे, जो इसकी कॉस्ट होगी वो उसकी फेयर वैल्यू होगी लास्ट जो अपन ने ली थी, मतलब एग्रीकल्चर प्रोड्यूस की उस टाइम पे क्या फेयर वैल्यू थी, मान लो टेन लाख नाइन्टी थाउजेंड थी, तो यही फेयर वैल्यू। एंट्री पास कर देंगे, अगर आप एंट्री पूछोगे मेरे से तो inventory account debit to biological assets. <clears throat> ये एंट्री पास कर दी, ठीक है ना। अच्छा स्टैंडर्ड है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मतलब एग्रीकल्चर प्रोड्यूस सर कब, कब से लेकर कब तक कहते हैं बताओ? एग्रीकल्चर प्रोड्यूस कब से लेकर कब तक कहते हैं? जब से आपने हार्वेस्ट किया, जब से आपने हार्वेस्ट किया, डिटैच किया, तोड़ा उसको, वो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस कहलाएगा। कब तक कहलाएगा सर? जब तक कि वो फार्म में है, आपके खेत में है। जैसे ही आपके खेत से आप उसको बाहर लेके जाओगे वो क्या बन जाएगा? बेचने के लिए लेके जा रहे हो तो इन्वेंट्री बन जाएगा। आई थिंक ये बात क्लियर होगी आपको। बहुत सिंपल बातें चल रही है, कोई उसमें ज़्यादा टफनेस वाली कुछ भी नहीं है चीज़। बस हो सकता है नई बात हो आपके लिए अगर आपने एफ सेवन नहीं पढ़ा रखा हो तो, ठीक है ना। कई लोगों का एग्जाम्पशन मॉडल होता है तो वो एफ सेवन छोड़ के आते हैं वहाँ से। अब ये बात हो गई सारी किसकी, बियरर प्लांट्स की। तो रिवाइज कर लो फटाफट से, बियरर प्लांट्स क्या है बताओ। बियरर प्लांट्स एक तरीके से प्लांट एंड मशीनरी है। क्या इसमें जो फल आते हैं उस फल को तोड़ने के लिए हमें पूरा पेड़ काटना पड़ता है क्या? नहीं, कभी नहीं काटते। हम पेड़ को लॉन्ग टाइम के लिए रखते हैं, जैसे प्लांट एंड मशीनरी को रखते हैं, ऐसे फीलिंग लेके आओ अंदर, ठीक है। इसके एग्जाम्पल कोई भी जनरली फ्रूट गिविंग प्लांट्स ट्रीज होते हैं। अब दुनिया, अब देखो सुनो मेरी बात, अपन है ना, कई लोग भावना में बह जाते हैं, अपन ना तो जूलॉजी की क्लास पढ़े पढ़ रहे हैं ना बॉटनी की क्लास पढ़ रहे हैं, तो अपन को ऐसा नहीं है कि अब आप एक एक पेड़ को पकड़ के बैठ जाओ और अपन चालू कर दें कि सर ये वाला पेड़ किधर क्लासीफाई होगा, ये वाला पेड़ किधर। अपन को कोई एग्रीकल्चर के ऊपर स्पेशलाइजेशन थोड़ा करनी है, ठीक है ना, वो एग्जाम में अपन से वो एक्सपेक्ट करता है, ठीक है। अपन को तो अकाउंटिंग आनी चाहिए। <clears throat> अच्छा, अब सर प्लांट समरी, अच्छा समरी बता दी क्या, life more than one year held not for sale वो है, तो ये प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है, खाली ट्री तो देखा जाए तो, और उसके ऊपर जो फ्रूट्स आ रहे हैं वो, वो जब तक हार्वेस्ट नहीं हुए है ना तब तक वो IAS 41 में क्लासीफाई होंगे, और हार्वेस्ट हो गए तो उसे क्या बोलेंगे, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, वो तब भी IAS 41 में ही क्लासीफाई होंगे, ठीक है। हार्वेस्ट होने से लेकर up to the farm, farm में जब तक है, ठीक है। और जैसे ही वो बेचने के लिए जा रहे हैं फिर IAS 2 लग जाएगा उस पर बेचने के नाम पे। और जब तक ये इधर फार्म में है तो एंट्री अकाउंटिंग वगैरह में कोई चेंज नहीं है, वही दिखाएँगे fair value less cost to sell, और जो भी डिफरेंस होगा उसको पी एंड एल में डालते रहो, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरी, हमने प्लांट्स और एनिमल्स में बात करी बियरर प्लांट्स की, ठीक है, और अब बात करते हैं plant other than bearer plants. Other than bearer plants क्या होता है? ऐसे प्लांट जिसमें, जिसको है ना अपन को अगर यूज करना है तो पूरा का पूरा उसको उखाड़ना पड़ेगा, मतलब प्लग पूरा ही प्लांट गया, हर साल वो प्लांट ही नया बदलता है पूरा का पूरा, सर एग्जाम्पल दो ना। एग्जाम्पल वीट, राइस, ज्वार, मेज, शुगर केन। कभी आपने सुना है कि गेहूं का पेड़ होता है? नहीं होता। वीट का ट्री नहीं होता, वीट का एक छोटा सा प्लांट होता है, ठीक है। या फिर रादर कहो आप क्रॉप्स होती हैं ये, ये क्या होती है बेसिकली? क्रॉप्स, ठीक है ना। सुना होगा सीजनल, हर तीन महीने में बोते हैं, कुछ रबी की होती है, कुछ खरीफ की होती है, वो एग्रीकल्चर नहीं कर रहे अपन उसमें डिटेल में। बस सिंपल आपको ये पता होना चाहिए कि हाँ इन सबको अपन जब यूज में लेते हैं तो ये हर बार नया उगाते हैं, ठीक है। हर बार गेहूं की फसल नहीं उगाते हैं पूरी की पूरी। सुना होगा आपने इशू भी चलता रहता है, राइस जो है वो पराली वगैरह का दिल्ली के अंदर जो चलता है इशू, तो राइस भी हर बार पूरा का पूरा उगाना पड़ता है, ठीक है ना। और जब उसको डिटैच करते हैं तो पूरा का पूरा प्लांट हाथ में आ जाता है। क्लियर? ऐसा नहीं है कि वो भाई पेड़ पे वो राइस दे रहा है और वो पेड़ दस बीस साल तक चलेगा। तो बेसिकली आप लेमन लैंग्वेज में कहो तो ये बेसिकली कंज्यूमेबल प्लांट्स है जिनकी लाइफ एक साल से कम है और जिसको पूरा मतलब जिसको यूज करने के लिए पूरा का पूरा हमें खत्म कर देना पड़ता है। और बाकी सारे एनिमल्स इधर आ रहे हैं। प्लांट तो कौन से आ रहे हैं? अदर देन बियरर प्लांट्स। और एनिमल्स के लिए मैंने ऐसा कोई क्लासिफिकेशन नहीं किया, ध्यान रखना। तो ये सब चीज़ें किधर क्लासीफाई है, किधर आती है? IAS 41 में। IAS 41 में आएगा तो वही इनिशियल मेजरमेंट किस पे करोगे? Fair value less cost to sell. Subsequent measurement किस पे करोगे? Fair value less cost to sell, ठीक है। मतलब ये दो चीजों के बीच में अंतर समझना, और केवल डिफरेंस किसमें है? प्लांट्स में है। एनिमल में तो कोई झमेला ही नहीं है। एनिमल तो सारे के सारे किधर जा रहे हैं? IAS 41 में जा रहे हैं। बस प्लांट जो है, बियरर प्लांट किधर जा रहा है? बियरर प्लांट जा रहा है IAS 41 में। लेकिन उसके ऊपर जो प्रोड्यूस है, जो, जो प्रोड्यूस तोड़ेंगे वगैरह, वो सब IAS 41 में जा रहा है। फिर भी खाली वो ट्री जो है वो IAS 16 में जा रहा है, ठीक है। और plant other than bearer plants वो सारे के सारे IAS 41 में जा रहे हैं। और उसका रिकॉग्निशन कैसे करेंगे? वही fair value less cost to sell, ठीक है। Sir agriculture produce, agriculture produce का कैसे करेंगे हम काम यहाँ पे? एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को भी आप किससे दिखाओगे? Fair value less cost to sell. बता दिया मैंने पहले आपको, यहाँ पे देखो लिख रखा है fair value less cost to sell, ठीक है। अच्छा agriculture land, sir agriculture land का क्या करेंगे? ध्यान से सुन लो अच्छे से। एग्रीकल्चर लैंड कोई बायोलॉजिकल असेट नहीं होती है, नॉट ए बायोलॉजिकल असेट्स। तो एग्रीकल्चर लैंड कहाँ जाएगी सर? IAS 16 में, means property plant and equipment में।
ठीक है, तो कैसे करेंगे सर वहाँ पे वैल्यू? वही इनिशियल मेजरमेंट कॉस्ट पे, सब्सिक्वेंट मेजरमेंट कॉस्ट या किस पे बताओ, रिवैल्यूएशन मॉडल पे। एंटिटी की चॉइस है, रिवैल्यूएशन मॉडल पे करेंगे तो प्रॉफिट ओसीआई में जाएगा, ठीक है, कॉस्ट पे करोगे तो डेप्रिसिएशन का तो सवाल पैदा होता नहीं है, लैंड पे तो लगता ही नहीं डेप्रिसिएशन। क्लियर क्या? तो बताओ समरी बताओ फटाफट से एकदम से जल्दी से। प्लांट्स का क्या करोगे बताओ? प्लांट्स को दो पार्ट में डिवाइड करोगे, बियरर और non bearer plants. Bearer plants हमेशा जो प्लांट होगा वो तो जाएगा IAS 16 में। IAS 16 में जाने का मतलब क्या है ये भी पता होना चाहिए कि वहाँ पे इनिशियल मेजरमेंट कॉस्ट पे, सब्सिक्वेंट मेजरमेंट कॉस्ट या रिवैल्यूएशन मॉडल पे, ठीक है। लेकिन उसके ऊपर जो प्रोड्यूस होगा या फिर कभी तोड़ेंगे, ठीक है, कभी बेचेंगे, ठीक है, बेचने से पहले जो भी एक्टिविटी होगी वो सारी IAS 41 में जाएगी। हाँ, बेचने जाएँगे तो फिर वो IAS 2 के अंदर क्लासीफाई हो जाएगा। तोड़ते ही ध्यान रखना, प्लांट से अपन ने कुछ भी चीज़ तोड़ी तो फ्रूट्स तोड़े तो वो क्या बन गए, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस। एनिमल सारे के सारे पूरे के पूरे एनिमल्स किधर क्लासीफाई होंगे, सोचने की जरूरत ही नहीं है, IAS 41 में क्लासीफाई होंगे। और अदर देन बियरर प्लांट्स भी IAS 41 में क्लासीफाई हो रहा है, ठीक है। और एग्रीकल्चर प्रोड्यूस क्या होता है? एग्रीकल्चर प्रोड्यूस सिंपली जो प्रोडक्ट मिलता है, जैसे काऊ है तो काऊ से हमें क्या प्रोडक्ट मिलता है, मिल्क। तो काऊ क्या है? काऊ खुद एक बायोलॉजिकल असेट्स है, लेकिन उसका मिल्क क्या है बताओ? उसका मिल्क एक एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है। शीप है, शीप एक बायोलॉजिकल असेट्स है, लेकिन उससे जो, उससे जो वूल मिलता है वो क्या है, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है, ठीक है। तो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस IAS 41 में क्लासीफाई होगा, शीप भी IAS 41 में क्लासीफाई होगी, बस नाम चेंज कर दिया। एक को, एक को बायोलॉजिकल असेट्स बोलेंगे, दूसरे को एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बोलेंगे। होप आपको ये चीज़ समझ में आ रही हो। एनिमल्स में कोई क्लासिफिकेशन नहीं होता कि बियरर एनिमल्स होते हैं या कुछ, कि बियरर एनिमल्स या अदर देन बियरर एनिमल, कुछ भी क्लासिफिकेशन नहीं होता ऐसा, ठीक है। ये अपन ने पूरी चैप्टर की समरी डिस्कस कर ली। तो बताओ समरी में मेन चीज़ क्या है? IAS 41 किस किस चीज़ पे अप्लाई करेगा? Plants other than, plants other than bearer plants पे अप्लाई करेगा।
और IAS 41 किस पे अप्लाई करेगा? सारे के सारे एनिमल्स पे अप्लाई करेगा। और किस पे अप्लाई करेगा? एग्रीकल्चर प्रोड्यूस। एग्रीकल्चर प्रोड्यूस किससे मिलता है? इन्हीं से तो मिलेगा, प्लांट से मिलेगा या एनिमल से मिलेगा, ठीक है ना। जैसे कोई प्लांट है तो मैंगो, मैंगो क्या है? एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, ठीक है, प्लांट से मिला। एनिमल काऊ, काऊ से क्या मिला? मिल्क। समझ गए? एक एक एग्जाम्पल बहुत है समझने के लिए, आपको कॉन्सेप्ट बिठाना है केवल दिमाग में ये। और इन सब पे लगाना क्या है बताओ? इनिशियल मेजरमेंट कैसे करोगे? इनिशियल मेजरमेंट करोगे आप हमेशा कॉस्ट लेस, सॉरी कॉस्ट नहीं, fair value less cost to sell. और सब्सिक्वेंट मेजरमेंट कैसे करोगे? वही fair value less cost to sell. अब ये स्टैंडर्ड एक और बात बोलता है, छोटी सी समझ लो, कि अगर मान लो fair value less cost to sell available नहीं है, नॉट अवेलेबल, ठीक है, वैसे तो ये स्टैंडर्ड प्रिज्यूम करता है, वैसे तो ये स्टैंडर्ड प्रिजम्पशन लेता है, क्या प्रिजम्पशन लेता है कि fair value less cost to sell available है, मार्केट में अवेलेबल है, बट अगर किसी कारण से fair value less cost to sell available नहीं है, तब आप असेट को किस पे दिखा सकते हो, या बायोलॉजिकल, सॉरी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को और बायोलॉजिकल असेट्स को किस पे दिखा सकते हो, तब कॉस्ट मॉडल यूज कर सकते हो। वरना इसका पूरा स्टैंडर्ड का जोर किस पे है? Fair value less cost to sell. अगर fair value less cost to sell available नहीं है तो अपन असेट को किस पे दिखा सकते हैं? कॉस्ट पे दिखा सकते हैं, ठीक है। बट ये स्टैंडर्ड सबसे ज़्यादा फोकस किस पे करता है, सबसे ज़्यादा एम्फेसिस किस पे करता है? फेयर वैल्यू पे ही दिखाओ साहब, कॉस्ट पे मत दिखाओ, ठीक है। और ज़्यादा बढ़िया फेयर वैल्यू भी है। अब गाय ने बछड़ा दे दिया, ठीक है, अब बछड़ा दे दिया, अब जो पैदा हुआ बछड़ा, काफ जो पैदा हुआ है, तो उसको आप क्या कॉस्ट ढूँढने बैठोगे उसकी? Fair value less cost to sell पे दिखाओ, सिंपल बात यह है, ठीक है। अच्छा, और क्या सर, और अब एक और बात और सुन लो। अब जैसे मान लो आपने एक हॉर्स परचेज किया, कब परचेज किया सर? आपने 1 जनवरी 2022 को 1 लाख का हॉर्स परचेज किया, हॉर्स है बाय किया आपने इसको, ठीक है। तब इसकी उम्र कितनी थी? 1 साल थी।
या हॉर्स छोड़ो, आपने क्या लिया है, काऊ परचेज करी है, ठीक है। और काऊ की उम्र कितनी थी, एक लाख, <coughs> एक साल, और कॉस्ट कितनी थी, एक लाख, इतने में आपने बाय करा। देखो अपन अब मेरे से ये आप ये मत एक्सपेक्ट करना कि सर आप ये भी बताओ कि एक साल की जो काऊ होती है उसकी क्या कॉस्ट होती है, वो नहीं बता सकते, बस अपन एक एग्जांपल ले रहे हैं ना, ठीक है। ये ऐसा नहीं कि भाई एकदम एग्जैक्ट एग्जांपल है कि जो मार्केट में रेट होती है उसकी मैं पता करके आया और मैं आपको वो बता रहा हूँ, है ना, वो चीज़ें पॉसिबल नहीं है। अब इकतीस दिसंबर को, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को क्या हुआ कि इस काऊ की वैल्यू जो हो गई वो हो गई वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की, ठीक है, फेयर वैल्यू हो गई। कॉस्ट टू सेल मान लो नहीं है, ठीक है। आपने परचेस कितने में किया था, वन लाख में, फेयर वैल्यू पे परचेस किया था, और ईयर के एंड में ये वैल्यू बढ़ के हो गई वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। और इसकी एज कितनी हो गई, ऑब्वियसली एक साल एज बढ़ जाएगी, ठीक है। पहले एक साल की थी तो अब कितने की हो गई, दो साल की हो गई काऊ। अब ये स्टैंडर्ड क्या बोलता है, वैसे देखो ये कितने का फायदा हो गया यहाँ पे अपन को। अच्छा, काऊ पर एंट्री बाय करने की क्या एंट्री होगी, biological assets account debit to bank. General entry pass करें तो फर्स्ट जनवरी 2022 को क्या एंट्री पास हुई होगी, बायोलॉजिकल असेट्स टू बैंक, ठीक है सर, बढ़िया। सर थर्टी फर्स्ट दिसंबर को क्या एंट्री पास होगी ईयर के एंड में, आप बताओ, वैल्यू बढ़ गई, biological assets account debit to P and L. आप बायोलॉजिकल असेट्स को किस पे दिखाओगे, फेयर वैल्यू पे। और इसमें मतलब एनिमल्स में कोई चक्कर भी नहीं है कि बियरर का और नॉन बियरर का, वो प्लांट्स में होता है केवल, है ना। ठीक है सर, बहुत बढ़िया। अब मेरी बात बिल्कुल ध्यान से सुननी है, बिल्कुल अच्छे से। ये स्टैंडर्ड बोलता है यार ये जो पचास हज़ार वैल्यू बढ़ी है ना, ठीक है, ये फिफ्टी थाउजेंड जो वैल्यू बढ़ी है इसके दो रीज़न हो सकते हैं। सर क्या क्या, एक तो ये कि एनिमल की खुद की ग्रोथ हुई है और एनिमल की ग्रोथ की वजह से उसकी वैल्यू बढ़ी है, बिल्कुल से सही बात है। मान लो कि एक साल की जो गाय है वो मिल्क नहीं देती थी, बट दो साल की जो गाय है वो मिल्क देना चालू कर दिया उसने, तो ऑब्वियसली जब गाय ने दूध देना चालू कर दिया तो वैल्यू बढ़ जाएगी। तो एक तो ये रीज़न होगा, और दूसरा क्या होगा, इन्फ्लेशन, मतलब मार्केट में महंगाई। तो ये स्टैंडर्ड बोलता है कि आप जो पचास हज़ार रुपये का गेन दिखा रहे हो ना, जब आप इसका डिस्क्लोजर करो तो इसको दोनों अलग अलग पार्ट में दिखाओ। कैसे कि एनिमल ग्रोथ की वजह से कितनी वैल्यू बढ़ी है और इन्फ्लेशन की वजह से कितनी वैल्यू बढ़ी है। सर कैसे दिखाएं, थोड़ा और डिटेल में समझाओ। देखो मैं और बताता हूँ आपको। फर्स्ट जनवरी 2022 को जब आपने काय जब आपने काऊ बाय करी थी तो एक साल की एज थी और वन लाख की वैल्यू थी उसकी, ठीक है ना।
थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2022 को ध्यान सुनना, अगर आप वापस से एक साल की काऊ की मार्केट में वैल्यू देखो तो वो खरीदने जाओ ना आप तो एक लाख बीस हज़ार हो गई है वो मार्केट में वैल्यू। क्या बोला हूँ कि आपने काऊ जो बाय करी थी एक लाख की बाय करी थी जनवरी में, और दिसंबर में बिल्कुल वही वैसी ही काऊ अगर एक साल की अगर आप बाय अप करोगे दोबारा तो एक लाख बीस हज़ार में मिलेगी, ठीक है ना। तो प्राइस लेवल चेंज की वजह से बीस हज़ार की वैल्यू बढ़ गई, इन्फ्लेशन। तो बाकी ग्रोथ किस वजह से आई होगी थर्टी थाउजेंड की, कि भाई काऊ ने मिल्क देना चालू कर दिया। ऐसे करके डिवाइड करो। और ये स्टैंडर्ड इसके लिए एनकरेज करता है, ये स्टैंडर्ड इस चीज़ के लिए एनकरेज करता है कि आप इसको दो पार्ट में डिवाइड करके दिखाओ, बट ये मैंडेटरी नहीं है, बट ये मैंडेटरी नहीं है कि ज़रूरी नहीं है कि करना ही पड़ेगा। हाँ करो तो अच्छी बात है, ये स्टैंडर्ड ऐसे बोलता है। समझ में आ गया क्या? तो थोड़ा सा देख लेते हैं इस स्टैंडर्ड को फॉर्मली। बाकी अपनी 90% बात पूरी हो गई है, बस एक गवर्नमेंट ग्रांट का टॉपिक बाकी है, वो लास्ट में अपन ले लेंगे क्लास क्वेश्चंस के बाद। तो बायोलॉजिकल असेट्स क्या है, थोड़ा सा फॉर्मल रीडिंग कर लेते हैं। बायोलॉजिकल असेट्स क्या है, लिविंग प्लांट या एनिमल। एग्रीकल्चर प्रोड्यूस क्या होता है? एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मतलब आम जो है पेड़ से अब तोड़ लिया आपने, काऊ में से मिल्क निकाल लिया, वो क्या है, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, ठीक है ना। एग्जाम्पल मैंगो निकाल लिया, ठीक है ना, तोड़ लिया, या फिर मिल्क, शीप से वूल निकाल लिया, ठीक है। <clears throat> हार्वेस्ट क्या होता है, वो निकालने की प्रोसेस को कहते हैं, डिटैचमेंट करना, ठीक है। फसल की कटाई होती रहती है, आप सुनते होंगे, बहुत सारे त्यौहार होते हैं इसके, बैसाखी वगैरह, तो हार्वेस्ट के टाइम पे होते हैं वो सारे। अच्छा, अब ये बोल रहे हैं कि जैसे फार्मर ने डेयरी काफ खरीदा, मतलब एक बछड़ा खरीदा गाय का मान लो, तो ये क्या है, बायोलॉजिकल असेट्स है बेसिकली, ठीक है। एक बछड़ा खरीदा मतलब, तो बायोलॉजिकल असेट्स है ये बछड़ा। ये काऊ बन गया धीरे धीरे, ठीक है। इसे कहते हैं बायोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन। क्या बोलते हैं, बायोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन। जैसे अपन लोग बड़े होते जाते हैं धीरे धीरे, पहले अपन छोटे थे, अब बड़े हो गए, तो अपना जो बड़ा होना है उसे क्या बोलते हैं, बायोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन। इसका अकाउंटिंग में कोई यूज़ नहीं है, बस ये वर्ड स्टैंडर्ड में दे रखा है तो मीनिंग पता होना चाहिए कि बायोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है। पेड़ धीरे धीरे बड़ा होता है तो उसे क्या बोलते हैं, बायोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन। और काउ फार्मर ने मिल्क दिया, ठीक है ना, सॉरी काउ ने मिल्क दिया, तो milk has been harvested, milk is agriculture produce, ठीक है।
तो नॉर्मल पॉइंट है कि जो काफ था वो बायोलॉजिकल असेट्स है, काउ भी बायोलॉजिकल असेट्स है, लेकिन जो प्रोसेस है उसे क्या बोलेंगे, बायोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। और जो मिल्क निकल के आया वो क्या है, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस। रिकॉग्नाइज कैसे करेंगे? अब असेट्स को कब रिकॉग्नाइज करेंगे? जब ये प्रोबेबल है कि future economic benefits will flow to the entity from the assets, future में इकोनॉमिक बेनिफिट्स होगा। कॉस्ट और fair value of the assets can be reliably measure and entity control the assets. बताओ इस डेफिनेशन में पुरानी जो चीज़ें थी, पुराने स्टैंडर्ड थे, उनसे क्या अलग है? इसमें यह अलग है कि कॉस्ट के साथ साथ इसने फेयर वैल्यू भी यूज़ कर ली और the fair value of the assets can be reliably measured. वहाँ पे सब में क्या होता था पहले स्टैंडर्ड्स में, cost can be reliably measured, यहाँ पे फेयर वैल्यू भी लिख रहा है, ठीक है। और दूसरी बात, अगर आप थोड़ा ध्यान से देखोगे तो कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क के हिसाब से अभी डेफिनेशन में चेंज नहीं किया गया है। कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क में आपको पता है कि जो असेट्स की डेफिनेशन है, जो असेट्स की डेफिनेशन है उसमें कहीं पे भी प्रोबेबल वर्ड यूज़ नहीं किया गया है, ठीक है। तो आप जब भी क्रिटिसाइजेशन लिखना हो कि कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क और IAS 41 में कोई कॉन्ट्राडिक्शन है क्या, तो आप ये बताओगे कि अभी भी डेफिनेशन पुरानी चलते आ रही है, तो इसको नीड टू बी अमेंडेड। अपन ने कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क भी डिस्कस किया है ना, और इससे रिलेटेड कई बार बातें करी है, तो बट ठीक है, ये तो आपको पता होना चाहिए। प्रोबेबल मतलब क्या होता है, मोर देन 50% चांस। <clears throat> तो रिकॉग्निशन क्राइटेरिया मैंने वापस दे दिया कि entity control the assets, probable future economic benefits और फेयर वैल्यू और the cost can be reliably measured. Initial recognition कैसे करेंगे? Initially fair value less estimated cost to sell पे रिकॉर्ड करेंगे। अब ध्यान सुनना, देखो एक और पॉइंट है, थोड़ा समझने वाला है। अब जैसे मान लो आपने एक काऊ को परचेज किया, ठीक है, फर्स्ट जनवरी को काऊ को परचेज किया और 1 लाख में परचेज किया, ठीक है। अब ये स्टैंडर्ड क्या बोलता है, आप किस पे इनिशियली किस पे दिखाओगे, fair value less cost to sell पे दिखाओगे, ठीक है sir, fair value less cost to sell पे दिखाएँगे। कॉस्ट टू सेल मतलब क्या होता है भाई, आपको पता है ना, ये जो पे मतलब जो एनिमल्स होते हैं इनकी एक बेसिकली मंडी होती है ना, ठीक है, पशु मंडी, पशु, पशु मेला लगता है, सुना होगा आपने ऐसे, ठीक है। तो उधर जाके ये बेचते हैं अपन लोग इनको, एनिमल्स को, जो भी बेचते हैं खरीदते हैं, इस तरीके से जो एनिमल्स होते हैं, काऊ, गोट, शीप वगैरह, तो उधर जाने वगैरह के खर्चे होते हैं। अब जैसे मान लो अपन ने काऊ परचेज कर ली, मैंने काऊ परचेज कर ली 1 लाख में, है ना। अब ये स्टैंडर्ड क्या बोलता है, आप इनिशियली कैसे दिखाओगे, fair value less cost to sell. इसका कहने का मतलब क्या है कि भाई मैंने भले ही 1 लाख में परचेज कर ली, लेकिन अगर मैं इसको बेचने जाऊंगा तो बेचने में कितने रुपए मिलेंगे, 1 लाख मिल जाएंगे, क्योंकि आज ही ख-, खरीदी है, आज इसके मार्केट में दाम 1 लाख है, लेकिन 1000 का खर्चा हो जाएगा।
बेचने जाऊँगा तो, ठीक है ना, वहाँ तक पहुँचूँगा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, कुछ कमीशन दूँगा एजेंट को, तो 99,000 नेट मिलेंगे मुझे। तो मैं एंट्री कैसे पास करूँगा जर, जरा बताना। Biological assets account debit, cow debit नहीं कर सकते है ना, कितने से, 99,000 से। लॉस हो गया, P and L account debit to bank 1 lakh से। तो बताओ इनिशियल मेजरमेंट पे ही क्या लॉस रिकॉर्ड हो गया क्या? यस, इनिशियल मेजरमेंट पे ही लॉस रिकॉर्ड हो गया। किसकी वजह से? कॉस्ट टू सेल की वजह से। सर इनिशियल मेजरमेंट में क्या प्रॉफिट पूरा का पूरा रिकॉर्ड हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है। अब जैसे काऊ ने काफ दे दिया, ठीक है ना, बछड़ा पैदा कर दिया, और मार्केट में उस बछड़े की कीमत है 30,000 की, एग्जाम्पल ले रहा हूँ ऐसे ही है ना, और 1,000 बेचने में जाने में खर्चा होगा, तो 29,000 मिल सकते हैं, fair value less cost to sell. तो मैं एंट्री क्या पास करूंगा, biological assets account debit to P and L. तो ये इनिशियल रिकॉग्नाइजेशन है, ये भी, ये काफ का क्या है, इनिशियल रिकॉग्नाइजेशन है, मैं पहली बार काफ को बुक में ले आया अपनी, और पी एंड एल में प्रॉफिट बुक कर दिया पूरा का पूरा। सही है नहीं है? ये स्टैंडर्ड अच्छा है ना, मतलब अपन लोग पहले कैसे अकाउंटिंग करते थे कभी सोचते ही नहीं थे। मुर्गी ने अंडे पैदा कर दिए, सोचो बहुत सारे, अपन कैसे भी एंट्री पास कर रहे हैं, बट इस तरीके से एंट्री पास होगी, वो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस कहलाएगा जो मुर्गी का अंडा है। तो क्या बोल रहा है, यही बात कर रहा है, gain and losses may arise in the P and L when biological assets is first recognise. क्यों भाई, पहली बार में कैसा गेन लॉस हो गया? क्योंकि लॉस हो सकता है क्योंकि सेलिंग कॉस्ट जो है उसकी वजह से, और गेन हो सकता है जैसे कोई न्यू बेबी बॉर्न हुआ है इसलिए। सब्सिक्वेंट मेजरमेंट किस पे करोगे? वही बायोलॉजिकल असेट्स को fair value less cost to sell पे दिखाओगे, और कुछ भी डिफरेंस आएगा वो पी एंड एल में डालोगे। इसमें कोई ओसीआई वोसीआई का चक्कर नहीं है, ठीक है। अब ये बात कर रहा है जैसे देखो, fair value of the biological assets में change because, because of its age और because prices in the market have change. Example लिया था ना मैंने 1 लाख और 1,50,000, 1,20,000 कि काऊ अपन लेके आए एक साल की फिर 2 साल की, तो बाइफर्केट करने के लिए बोल रहा है, ठीक है। तो IAS 41 कह रहा है कि सेपरेट डिस्क्लोजर करना चाहिए कि फिजिकल चेंज में कि-, फिजिकल चेंज की वजह से प्राइस में कितना चेंज आया और मार्केट में वैसे इन्फ्लेशन की वजह से प्राइस कितना चेंज आया, ठीक है। और ये लेकिन मैंडेटरी नहीं है, बट इस चीज़ पे ध्यान रखना, क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, कभी क्वेश्चन करके आ सकता है आपसे, वो बोल सकता है कि चलो अलग-अलग करके दिखाओ इसको, तो मैंने अलग-अलग करने का तरीका बताया ना, वैसे अभी तक आया नहीं है, है ना। बायोलॉजिकल असेट्स को कहाँ दिखाएंगे? बैलेंस शीट में दिखाओगे, नॉन करंट असेट्स में।
अगर हाँ आपको फेयर वैल्यू नहीं मिल पाई तो, फेयर वैल्यू नहीं मिल पाई तो कॉस्ट पे दिखाओगे असेट्स को। कॉस्ट में से डेप्रिसिएशन है, इम्पेयरमेंट लॉस है, वो सब लगाना पड़ेगा। सर इम्पेयरमेंट लॉस कैसे? पर देखो ये एनिमल्स होते हैं, इनमें बीमारियाँ वगैरह होती रहती है तो मार्केट में वैल्यू गिर जाती है। अगर फेयर वैल्यू मॉडल यूज़ कर रहे हो तो तब तो चलो ठीक है, अपने आप फेयर वैल्यू में सब चीज़ कैप्चर हो जाती है, वो तो बेचने की प्राइस हो गई एक तरीके से, वरना फिर आपको इम्पेयरमेंट लगाना पड़ेगा अलग से, ठीक है। तो IAS 41 presumes that fair value should be capable of being reliably measured. क्या बोल रहे हैं? IAS 41 में एक अच्छी प्रिजम्पशन ले ली क्या कि भैया फेयर वैल्यू आप निकाल सकते हो, लेकिन अगर फिर भी मार्केट प्राइस रेडीली अवेलेबल नहीं है तो cost minus depreciation and impairment loss को लेस कर दो। हाँ, और अगर आपको एक बार आप कभी मान लो ऐसा हुआ कि स्टार्टिंग में चलो आपको, अ, फेयर वैल्यू नहीं मिली थी तो आपने cost minus depreciation minus impairment loss पे वैल्यू किया, बट एक दिन ऐसा हुआ कि फेयर वैल्यू पता लग गई, तो फिर आप फेयर वैल्यू पे दिखाओ, फिर, फिर कॉस्ट मॉडल को छोड़ के आप फेयर वैल्यू पे आ सकते हो, लेकिन फिर दोबारा कॉस्ट पे नहीं जा सकते कभी, ठीक है ना। क्या कहने का मतलब है मेरा, भाई पहले आपको फेयर वैल्यू नहीं मिली तो आपने एसेट को कैसे दिखाया, कॉस्ट मॉडल पे दिखाया, जो भी तरीका है, इम्पेयरमेंट लॉस डेप्रिसिएशन वगैरह सब लेस करके दिखाया। एक दिन आपको फेयर वैल्यू पता लग गई तो अब आप असेट को किस पे दिखाना चालू कर दिए, बायोलॉजिकल असेट्स को फेयर वैल्यू पे दिखाना चालू कर दिए। फिर, फिर आप अब ये नहीं बोल सकते कि यार फेयर वैल्यू अब नहीं मिल रही है तो अब मैं दोबारा कॉस्ट पे जा रहा हूँ अगले साल, ऐसे नहीं बोल सकते हो। अगर एक बार आपको फेयर वैल्यू की फेयर वैल्यू पता लग गई तो फिर आगे से फिर आपको फेयर वैल्यू ही फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है ना। एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मैंने क्या बताया क्या होता है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, कि काऊ का मिल्क, ठीक है, मैंगोज, एग, ठीक है, मुर्गी के अंडे, है ना, ये सब क्या है, ये सब एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है। लेकिन डिटैचमेंट के बाद, आफ्टर हार्वेस्ट मतलब है ना, कब तक, अप टू फार्म, क्योंकि हार्वेस्ट से पहले वो पेड़ पे लटके हुए हैं, ठीक है, और फार्म तक ही लेना है, क्योंकि फार्म के बाद फिर वो क्या बन जाएगा, फिर वो देन IAS 2 अप्लाई हो जाएगा, फिर वो इन्वेंट्री बन गया। और एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को भी किस पे दिखाना है, कोई नई बात नहीं है, fair value less cost to sell पे दिखाना है।
ठीक है। <clears throat> तो जैसे कोई भी गेन या लॉस होगा वो पी एंड एल में दिखा दो, और जब आपने प्रोड्यूस हार्वेस्ट कर लिया तो फिर वो इन्वेंट्री बन गया और फिर IAS 41 अप्लाई नहीं होगा। ठीक है, फिर जो I S 2 में जो कॉस्ट ली जाएगी वो वही होगी जो उसकी फेयर वैल्यू होगी लास्ट IAS 41 में। ठीक है, जैसे देखो अब कोई एनिमल है तो एनिमल है तो उसका बर्थ हुआ, या कोई प्लांट है तो उसको अपन ने प्लांट किया, प्लांटिंग करी, धीरे धीरे उसमें ग्रोथ हुई, ठीक है ना, वो बड़ा हुआ जैसे अपन लोग बड़े होते हैं। फिर प्लांट है तो हार्वेस्ट किया, एनिमल है तो स्लॉटर किया। ठीक है, हार्वेस्ट करने के बाद, हार्वेस्ट करने के बाद क्या अप्लाई हुआ, वो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बन गया। हार्वेस्ट करते ही वो क्या बन गया, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बन गया। फिर उसके ऊपर अभी भी लेकिन कौन सा स्टैंडर्ड अप्लाई है, IAS 41 अप्लाई है। और जब उसको सेल करेंगे तो उस पर क्या अप्लाई हो जाएगा, IAS 2 अप्लाई हो जाएगा। <coughs> बियरर प्लांट्स की कहानी अलग है, मैंने आपको बता दी। <coughs> इस स्टैंडर्ड में क्या-क्या चीज़ें नहीं आती है, तो बियरर प्लांट्स इसमें नहीं आता है। ठीक है, बियरर प्लांट्स क्या होते हैं, जो more than one accounting period चलता है, जैसे ग्रेप वाइन्स, टी बुशेस। ठीक है, तो ये IAS 16 में कवर होता है। फिर IAS 16 में वही cost model, initial measurement cost पे, सब्सिक्वेंट मेजरमेंट कॉस्ट या रिवैल्यूड प्राइस पे। लेकिन जो पेड़ है, चलो पेड़ को तो मैंने किस पे कह दिया बताओ, पेड़ को तो मैंने कहा IAS 16 लगा दो इसके ऊपर। लेकिन जो इस पे अभी तक मैंगोज हैं, टंगे हुए हैं मैंगोज, उन मैंगोज के ऊपर क्या लग रहा है बताओ, IAS 41 लग रहा है। तो any unharvested produce growing on a bearer plant such as grapes on a grape vine is a biological assets. Grape vine क्या होती है, मतलब ग्रेप्स के पेड़ को ग्रेप वाइन बोलते हैं ना। वाइन से कंफ्यूज नहीं करना, वाइन लिकर वो इस वर्ड से बना है, वी आई एन ई। ठीक है, चलो तो एक तो ये मेन पॉइंट हो गया। दूसरा लैंड, लैंड कभी भी बायोलॉजिकल असेट्स नहीं होती है, तो ये क्या है, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में क्लासीफाई होगी। अब जैसे कोई फॉरेस्ट है तो फॉरेस्ट जो जमीन होगी वो क्या है, लैंड, वो बायोलॉजिकल असेट्स नहीं होती है। हाँ, ऊपर जो फॉरेस्ट है, ट्रीज वगैरह, वो बियरर है, वो देखना पड़ेगा ना, बियरर है या फिर कंज्यूमेबल्स है। अच्छा, इंटेंजिबल असेट्स को कभी भी आप एग्रीकल्चर असेट्स तो मान नहीं सकते, तो वो तो इंटेंजिबल, तो ये तो फालतू पॉइंट जबरदस्ती दिया इन्होंने, कोई मतलब नहीं था। इंटेंजिबल के लिए बोल रहा है कि इंटेंजिबल असेट्स यहाँ पे क्लासीफाई नहीं होती, तो इंटेंजिबल असेट्स की तो बात ही नहीं कर रहे यहाँ पे एग्रीकल्चर के अंदर अपन। क्लियर क्या? तो ये पॉइंट नहीं है मेन, ये दोनों है।
बियरर प्लांट्स क्या होते हैं मैंने बता ही दिया, एक living plant that is used in the production और supply of agriculture produce, it is expected to bear produce for more than 1 year, और it is unlikely that entity will harvest the plant as a entity agriculture produce. अब एंटिटी कंपनी कभी भी ये नहीं करेगी कि प्लांट को ही कुर्बान कर दे, ठीक है ना, प्लांट को ही पूरा का पूरा काट दे, वो हमेशा एप्पल को काटेगी, यहाँ से एप्पल को हटाएगी, ठीक है, तो वो बियरर प्लांट है। हाँ, produce growing on the bearer plant is biological assets, तो बातें रिपीट हो रही है थोड़ी सी। ये जो एप्पल्स हैं ये क्या कहला रहे हैं, ये बायोलॉजिकल असेट्स कहला रहे हैं, और हार्वेस्ट होते क्या कहलाएँगे बताओ, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस कहलाएँगे। लेकिन एप्पल यहाँ पे भी और हार्वेस्ट होने के बाद भी IAS 41 में ही क्लासीफाई होंगे। अब आते हैं थोड़े से क्वेश्चंस करते हैं, बहुत हो गई थ्योरी, करीबन अपन ने 45 मिनट के आसपास थ्योरी पढ़ी है, 45 मिनट्स के आसपास। कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। ए हर्ड, हर्ड मतलब क्या होता है, झुंड, group of 5 4 year old pigs was held on 1 January 2003। थोड़ा ध्यान से पढ़ना, क्या बोलना चाह रहा है ये। ये बोल रहा है कि 1 जनवरी 2003 को आपके पास 5 क्वांटिटी के अंदर 4 साल की एज वाले पिक्स हैं, समझ गए। On 1 July 4.5 year old pigs was purchase for 212 dollars. 1 जुलाई यहाँ पे बना लेते हैं, 1 जुलाई को आपने 4.5 साल की एज वाले पिग और परचेज किया, ए लिखा है ए, ठीक है, एक परचेज किया है, 1 पिग 212 में, और यहाँ पे कितने पिक्स थे, यहाँ पे 5 थे। The fair value less estimated point of sale cost, इसमें से ऑलरेडी सेल की कॉस्ट लेस है, है ना, ठीक है, तो कुछ करना नहीं है, माइनस नहीं करनी है। जब ये पिक पाँच, जब ये पिक पाँच, सॉरी, चार साल के थे, 4 इयर्स ओल्ड थे 1 जनवरी 2003 को, तभी कितने के थे, 200 के थे, ठीक है। <clears throat> तो 5 इंटू 200, 1000। अब देखो यहाँ पे ईच नहीं लिखा, लेकिन मेरे को ऐसी समझ में आ रहा है क्योंकि एक पिक जब टू वन, टू वन टू का है तो ये भी एक की बात कर रहा होगा, 1 की बात कर रहा होगा, समझने वाली बात है, कोई ज़्यादा टफ टिपिकल बात नहीं कर रहा। फिर 4.5 ईयर्स के ओल्ड पिग 212 डॉलर्स ये। अब देखो इस टाइम पे एज थी 4 साल, है ना, पिक्स की एज थी जनवरी के अंदर 4 ईयर्स, ठीक है, यहाँ पे 4.5, तो ये दोनों पिक्स, जो दोनों तरह के पिक्स हैं, इनकी एज कितनी हो गई, 5 ईयर्स हो गई, ठीक है भाई। 4 साल, एक साल बाद, एक साल बाद 5 साल के हो जाएँगे, 4.5 साल वाले भी 5 साल के हो जाएँगे 6 महीने बाद। तो क्वांटिटी कितनी हो गई लेकिन सिक्स, सिक्स इंटू, और वैल्यू कितनी चल रही है मार्केट में, 230, तो सिक्स इंटू टू थर्टी, देख रहे हो फेयर वैल्यू पे चल रहा है सारा काम। अब आपकी एक तरीके से टोटल बुक्स में वैल्यू कितनी आ रही होगी स्टार्टिंग में और बीच में मिला के ट्वेल्व ट्वेल्व, और आज वैल्यू कितनी हो गई वन थ्री एट ज़ीरो। तो आपका वन सिक्सटी एट का एक तरीके से क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। ये एफ सेवन का क्वेश्चन है, कापलान का स्टडी टेक्स्ट का, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। तो वन सिक्सटी एट का प्रॉफिट हो गया। Next question, McD operates a dairy farm. At first January two thousand one he owns hundred cows worth one thousand dollar each on the local market. At thirty first December he owns one zero five cows worth eleven hundred each. क्या बोल रहा है बताओ? इनमें ना ये डायग्राम बना ले करो, आपके लिए इजी रहेगा। फर्स्ट जनवरी को आपके पास हंड्रेड काउस थी और हर किसी की वैल्यू कितनी थी वन थाउजेंड, तो टोटल काउस की वैल्यू कितनी है वन लाख की। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को आपके पास एक सौ पाँच काउ हो गई, ठीक है, और वैल्यू कितनी है eleven hundred each. During 2001 he sold 40,000 gallons of milk at an average price of five dollar a gallon. इसने पूरे साल भर में चालीस हजार गैलन मिल्क बेच दिया पाँच डॉलर के हिसाब से। ये जो मिल्क इसने सेल करा है ये क्या है, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस। बट कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस एग्रीकल्चर प्रोड्यूस नाम के लिए वर्ड यूज कर लो, बाकी है तो ये क्या, ये एक IAS 41 का आइटम है, ठीक है ना, up to the point of harvest है ना, मतलब हार्वेस्ट क्या फार्म तक, और जब इसको बेच दिया अपन ने तो इन्वेंट्री बन गया, तो आई एस टू अप्लाई हो गया। तो अब ये बेसिकली रेवेन्यू हो गई आपकी कंपनी की, ये क्या हो गई, सेल हो गई ना, तो ये नॉर्मली सेल दिखाएंगे, ठीक है, रेवेन्यू, तो पी एंड एल में रेवेन्यू दिखा देंगे। When cows are sold at the local market the auctioneer charge a commission of four percent. जब भी काउज को बेचते हैं तो चार परसेंट का कमीशन लगता है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में अपन को फेयर वैल्यू दे रखी है, ठीक है, बट इसमें से कमीशन काटना पड़ेगा क्योंकि बुक्स में कैसे रिकॉग्नाइज करते हैं, fair value less cost to sell. तो नाइन्टी सिक्स थाउजेंड में स्टार्टिंग में रिकॉर्ड कर रखा होगा, अब कितने में करेंगे, एक सौ पाँच इंटू ग्यारह सौ, One lakh fifteen thousand five hundred minus चार परसेंट कमीशन। मैं डायरेक्टली कमीशन लेस करके बता देता हूँ, one lakh ten thousand eight eighty. अब आप देख रहे हो बायोलॉजिकल असेट्स पहले थी नाइन्टी सिक्स थाउजेंड की, अब बढ़ के कितनी हो गई one lakh ten thousand eight eighty की। तो आपके पास प्रॉफिट कितना हो गया फोर्टीन थाउजेंड एट एट्टी का। ये पी एंड एल में चला जाएगा। और बैलेंस शीट में जो काउज हैं वो non current assets, biological assets एक तरीके से one lakh ten thousand eight eighty की आ जाएगी। सही है। आपसे बोल रहा है show extract from the financial statement for 2001 for these activity assuming that no cows were purchase और सोल्ड ड्यूरिंग द ईयर। ये क्यों बोल रहा है, क्योंकि देखो पहले काउ थी हंड्रेड, अब हो गई एक सौ पाँच, तो पाँच बढ़ कैसे गई भाई, बच्चे बच्चे दिए होंगे काउ ने इसलिए, ठीक है, इसलिए बढ़ गई है ये, क्योंकि वो मना कर रहा है ना, परचेज नहीं करी आपने कोई भी काउ, सेल भी नहीं करी है। क्लियर क्या? तो देखो रेवेन्यू पी एंड एल बनाया, पी एंड एल में रेवेन्यू दिखा दिया, sale of milk forty thousand into five, gain from increase in the value of herd, मतलब ये कुल मिला के प्रॉफिट हो गया है ना ईयर के एंड में, fair value less cost to sell. और नॉन करंट असेट्स में बायोलॉजिकल असेट्स के नाम से बायोलॉजिकल असेट्स दिखा दो, वरना हर्ड ऑफ डेयरी काउ लिख दो, जो भी लिखना है लिख सकते हो। बायोलॉजिकल असेट्स का नाम लिख दो, ठीक रहेगा। तो इतने में आ गई वैल्यू, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा ये जो क्वेश्चन था ये भी एफ सेवन का क्वेश्चन था, कापलान का स्टडी टेक्स्ट का, मतलब दो क्वेश्चन मैंने एफ सेवन के लिए हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये क्वेश्चन देखो एस बी आर का है, स्टडी टेक्स्ट का, कर सकते हैं इसको, आप भी कर सकते हैं आराम से। पढ़िए देखिए, on first January two thousand one a farmer had a herd of hundred cows, all of which were two years old. Diagram बनाते चलते हैं देखो साथ के साथ ही। फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड वन को हमारे पास कितनी काउस थी, hundred. At this date the fair value less point of sale cost of the herd was ten thousand. Already fair value में से कॉस्ट ऑफ सेल लेस कर रखी है, ठीक है, और पूरे हर्ड की वैल्यू बता रहा है ये, ये ईच काउ की वैल्यू नहीं बता रहा, ठीक है। On first July the farmer purchase twenty cows each two and half year old, मतलब ढाई साल की एज है। तो एक जुलाई को फार्मर ने कितनी काउ परचेज कर ली, ट्वेंटी, सिक्सटी के हिसाब से है ना, तो ट्वेल्व हंड्रेड हो गया। At thirty first December three year old cow sell at the market for ninety dollar each. Thirty first December को क्या हुआ कि आपने तीन साल की का हो गई है, देखो स्टार्टिंग में पहले दो साल की थी, फिर ये टू पॉइंट फाइव ईयर्स की, फिर लास्ट में थर्टी फर्स्ट दिसंबर को सारी सारी कितनी हो जाएगी, थ्री इयर्स की। अब सबकी वैल्यू नाइन्टी डॉलर ईच है, तो कितना हो गया, वन ट्वेंटी काउज हो गई, हंड्रेड पहले थी, ट्वेंटी बाद में हो गई, इंटू नाइन्टी, तो वन ट्वेंटी इंटू नाइन्टी कितना होता है, टेन थाउजेंड एट हंड्रेड। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, auctioneer have charge sales levy of two percent for many years. बोलते हैं दो परसेंट खर्चा लगता है स्टार्टिंग से ही, तो दो परसेंट इधर लेस कर देंगे, दो परसेंट इधर लेस कर देंगे। इधर क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी पहले से ही लेस था स्टार्टिंग में, जो फर्स्ट जनवरी की वैल्यू थी उसमें से पहले से ही लेस था, ठीक है। तो twelve hundred minus two percent कितना होता है, वन वन सेवन सिक्स, और इसमें से ten thousand eight hundred minus two percent कितना होता है, टेन थाउजेंड फाइव एट्टी फोर, ठीक है। तो अब ये वैल्यू कितनी आ गई, टेन थाउजेंड, और ये, ये हो गया eleven thousand one hundred seventy six total. उसमें से ये तो लॉस आएगा शायद फाइव नाइन्टी टू का लॉस आ गया, ये लेस कर दिया तो है ना, ये दोनों प्लस करा, ये माइनस कर दिया, तो फाइव नाइन्टी टू का लॉस आ गया, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन देखो अच्छा क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन शायद एग्जाम में पूछ ले, ठीक है ना, SBR लायक ये क्वेश्चन है एग्जाम के हिसाब से। देखो क्या बोल रहे हैं, Good Wine is a company that grows and harvest grapes. Grape vine which produce a new harvest of grape each year are typically replaced every thirty years. ये ग्रेप वाइन्स मैंने आपको बताया था ना, ये पेड़ होते हैं बेसिकली, ट्रीज। तो ये बोल रहे हैं ट्रीज को हम कितने साल में रिप्लेस करते हैं, थर्टी ईयर्स में। इतनी लाइफ होती है ट्रीज की नॉर्मली, ग्रेप ट्रीज की। और ये बोल रहा है कि लेकिन ग्रेप्स हर साल आते हैं, वो तो ग्रेप्स तो हर साल ही आएंगे, तीस साल में एक बार थोड़े आएंगे। Harvested grapes are sold to wine producers, बहुत बढ़िया काम कर रहा है ये। तो सारे के सारे ग्रेप्स निकाल निकाल के ये वाइन प्रोड्यूसर्स को बेच रहा है, ठीक है, वाइन प्रोड्यूसर लोगों को बेच रहे हैं। With regard to property, plant and equipment, Good Wine accounts for land using the revaluation model. बहुत ही बढ़िया काम कर रहा है ये। क्या बोल रहे हैं कि प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट के अंदर जितनी भी प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट है उसको लैंड को तो ये रिवैल्यूएशन मॉडल पे दिखा रहा है। And all other classes of assets using the cost model. आपको पता है कि एक क्लास को अपन एक तरीके से दिखा सकते हैं, तो कोई गलत नहीं कर रहा। लैंड को तो बोल रहा है रिवैल्यूएशन मॉडल पे यूज कर रहे हैं और अदर क्लासेस को कॉस्ट मॉडल पे। तो फायदा क्या होगा ऐसा करने से, मतलब ऐसा करने से इस क्वेश्चन में क्या है भाई ऑब्जेक्टिव, देखते हैं। On thirtieth June two thousand one it its grape vine has a carrying amount of three lakh and remaining useful life of twenty years. देखो मैंने आपको बताया था ग्रेप वाइन मतलब एक तरीके से ट्री हो गया, इसकी लाइफ थर्टी ईयर्स थी है ना, अभी भी ट्वेंटी ईयर्स बाकी है। तो ये बेसिकली क्या है, प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट, और ये किस किधर जाएगा, IAS 16 में जाएगा।
ठीक है, 3 लाख की इसकी वैल्यू बची है अभी बुक्स में और 20 इयर्स लाइफ है। और बोल रहा है कि लैंड के अलावा जितनी भी असेट्स है सबको ये कॉस्ट मॉडल पे यूज कर रहा है। प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट की जो बात कर रहा है वो, तो ये प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है, तो इस पे कॉस्ट मॉडल लग रहा है। ठीक है भाई, ये कोई बायोलॉजिकल असेट्स थोड़ी है, मतलब ये कोई IAS 41 में थोड़ी आ जाएगा, ये तो एक मैंगो ट्री है, ठीक है, जिस पे आते रहते हैं mangoes. The grape on the vines which are generally harvested in August each year had a fair value of five lakh dollars. बोल रहा है जो ग्रेप्स हैं, मतलब जो पेड़ पे जो अंगूर टंगे हुए हैं, अभी उतारे नहीं है हमने, उसकी फेयर वैल्यू कितनी है? 5 लाख। और land used for growing the grapes vine had a fair value of 2 million. देखो ये होता है ग्रेप वाइन, ये ऐसे ग्रेप्स हैं सारे के सारे, और ऐसे बहुत सारे पेड़ होते हैं, और ये नीचे क्या है? लैंड। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को समझने के लिए मैं स्टार्टिंग से आपको बताता हूँ ये क्या कर रहा है। वैसे तो सिंपल है क्वेश्चन, थर्टीएथ जून 2001, मतलब 1 जुलाई 2001 कह लूँ, ठीक है, और ईयर एंड कब होगा? थर्टीएथ जून 2002 को। अब ये तीन बातें कर रहा है अपन से, बोल रहा है एक तो वाइन्स, वाइन्स मतलब ट्रीज होता है, ठीक है, तो ये ट्रीज क्या है भाई? IAS 16 में जाएंगे, ये basically property plant and equipment है। इसकी हमें कैरिंग अमाउंट कितनी दे रखी है? 3 लाख दे रखी है, और लाइफ कितनी है? 20 ईयर्स है। तो इस पे तो लगेगा डेप्रिसिएशन, ठीक है, नॉर्मली लगता है, तो डेप लग गया कितना? 15,000। तो ईयर के एंड में कैरिंग अमाउंट इसकी कितनी हो जाएगी भाई बताओ? 3 lakh minus fifty thousand, fifteen thousand, two lakh eighty five thousand हो जाएगी। ये हो गई किसकी? ट्रीज की बात कर ली हमने। अब बोल रहा है इस पे जो अंगूर लटके हुए हैं उनकी फेयर वैल्यू कितनी है? 5 लाख की। ग्रेप्स, अनहार्वेस्टेड ग्रेप्स। अब भले ये पेड़ जो है IAS 16 में जा रहा है, मैंने आपको बताया, बट अनहार्वेस्टेड जो ग्रेप्स हैं वो तो कहाँ जाएंगे अभी? IAS 41 में जाएंगे। और इसकी फेयर वैल्यू कितनी चल रही है? 5 लाख। अभी तोड़े नहीं है आपने अंगूर, है ना। और एक क्वेश्चन में कह रहा है लैंड है वो 2 मिलियन की है। 2 मिलियन कितना होता है? 20 लाख। लैंड क्या होगी भाई? Property plant and equipment IAS 16।
यही कह रहा है question. On thirtieth June 2002 the grapes with a fair value of 1 lakh were harvested early due to unusual weather condition. बोलते हैं वैसे तो ये ग्रेप्स अगस्त में तोड़ते हैं हमेशा, ठीक है, लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि जनवरी वो जून में तोड़ दिए है ना, तो 1 लाख के आपने ग्रेप्स तोड़ दिए, ठीक है ना, हार्वेस्ट कर लिए, मतलब तोड़ने का मतलब। तो ये हार्वेस्ट जब करे आपने तो इसे क्या बोलेंगे बताओ, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस। ये थे ना जो 5 लाख की वैल्यू के थे, उसमें से कुछ ग्रेप्स अपन ने हार्वेस्ट कर ली, तो ये भी किधर क्लासीफाई होंगे, IAS 41 में, ठीक है। हार्वेस्ट कर लिए तो फेयर वैल्यू पे आ गए, तो पूरा का पूरा प्रॉफिट हो गया, सही है। अच्छा, <clears throat> grapes left on the grape vine had a fair value of 5,20,000। जो अभी भी पेड़ पे लटके हुए हैं अंगूर, उनकी आज मार्केट में वैल्यू कितनी है, 5,20,000 है। तो पहले 5 लाख के थे, अब 520 के बचे हैं, मतलब 520 के हो गए वो, बट ये अभी भी अनहार्वेस्टेड है, तो ये 20,000 का जो गेन है वो पी एंड एल में चला जाएगा। और 1 लाख तो पूरा का पूरा गेन है, ये तो पूरा का पूरा गेन है, ये पी एंड एल में चला गया। समझ गए भाई? जो पेड़ पे पहले थे वो थे 5 लाख की वैल्यू के, अब जो पेड़ पे बचे हैं उसकी वैल्यू कितनी है, 520, ठीक है, उग गए होंगे बीच में और, और 1 लाख के आपने अलग से तोड़ और लिए, तो वो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस कहलाया IAS 41 में। और फिर पूरा 1 लाख आपने गेन दिखा दिया, बायोलॉजिकल असेट्स टू पी एंड एल कर दिया एंट्री, अब ये IAS 2 में चले जाएँगे जब इसको बेचने जाओगे आप। और IAS 2 में इसकी कॉस्ट क्या बनेगी, जो 1 लाख इसकी फेयर वैल्यू थी वो। पूरा आंसर लिखना पड़ता है अच्छे से। अब बोल रहा है लैंड की जो फेयर वैल्यू है वो 2.1 मिलियन है, पहले लैंड कितने की थी, 20 लाख की, अब हो गई 21 लाख की, 2.1 मिलियन। और क्वेश्चन में कह रहा था कि लैंड आप किस पे दिखा रहे हो, लैंड आप रिवैल्यूएशन मॉडल में दिखा रहे हो, ठीक है। तो ये 1 लाख का जो गेन है ये कहाँ जाएगा, ओसीआई में जाएगा। समझ में आएगा? अच्छे से क्वेश्चन दिया है इसने, इसलिए मैंने कहा था ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। तो ये देखो इसने बहुत सारी बातें लिखी है, आप चाहो तो इसको पढ़ सकते हो, बाकी मैंने आपको पूरा का पूरा समझा दिया ये, ठीक है। अब आते हैं एक और क्वेश्चन पे, जो कापलान का एग्जाम किट का क्वेश्चन है।
अच्छा क्वेश्चन लगा मेरे को ये भी, तो मैंने इसको निकाल लिया। पूरा क्वेश्चन तो बड़ा था लेकिन उसमें वो टॉपिक नहीं थे जो अपन ने पढ़ रखे, तो मैंने कहा फिर वो तो निकाल नहीं सकते अपन, तो जितना अपने रेलेवेंट था IAS 41 में मैंने वो क्वेश्चन पार्ट का निकाल लिया, उतना part. The Lucky Dairy, a public limited company, produces milk for supply to various customers. भाई ये डेयरी है, जैसे अमूल डेयरी है, तो वैसे ही क्या है, ये डेयरी क्या करती है, लोगों को दूध बेचती है। It is responsible for producing 25% of the country milk consumption. पूरे देश का 25% मिल्क का प्रोडक्शन यही करती है, ठीक है। The company owns cows and heifers. और हीफर्स का क्या मतलब है, बोल रहा है कि यंग फीमेल काउज को हीफर बोलते हैं, जो छोटे छोटे बछड़े होते हैं, बच्चे होते हैं जो काउ के, उनको हीफर्स बोला जा रहा है। The herd at thirty first May two thousand two is comprise as follows. क्या है भाई, बोल रहा है कि seventy thousand three year old cows हैं, ये वैल्यू नहीं है, क्वांटिटी है। सेवेंटी थाउजेंड इसके पास थ्री ईयर ओल्ड काउ है जो इसने परचेज करी थी बिफोर फर्स्ट जून 2001, ठीक है, कभी पहले परचेज करी होगी। और twenty five thousand two year old heifers है जो इसने परचेज करे हैं forty six dollars on first December 2001। There were no animal born और sold in the year. The per unit value less estimated cost to sell were as follows. जैसे दो साल ओल्ड एनिमल थर्टी फर्स्ट मई 2001 को दे रखा है अपन को 50 का। भाई देखो थर्टी फर्स्ट मई 2002 को कोई एनिमल थ्री ईयर का है तो थर्टी उससे जस्ट एक साल पहले, ये एक साल पहले ही तो है थर्टी, ये फर्स्ट जून और थर्टी फर्स्ट मई, ठीक है ना, एक साल का गैप हो गया, देख रहे हो तो एक साल पहले। और ये थर्टी, ये देखो ये फर्स्ट जून 2001 और थर्टी फर्स्ट मई 2001 एक ही तो होता है। फर्स्ट मई 2001 और थर्टी फर्स्ट मई 2001 और फर्स्ट जून 2001 तो एक ही बात होती है ना। तो उस दिन कितनी वैल्यू थी, पचास डॉलर। दो साल का होगा भाई, जो अभी जो काऊ है वो तीन साल की है, तो एक साल पहले वो कितने की होगी, दो साल की होगी, तो उस टाइम की वैल्यू कितनी है, पचास। समझ गए क्या? Two year old animal at thirty first December two thousand two, three year old animal at thirty first May two thousand two. The director would like advice on how the herd should be accounted for in its primary financial statement. Advice about the disclosure notes is not required. बोला डिस्क्लोजर नोट्स की एडवाइस बात मत करना, ठीक है ना। आप बता दो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो प्राइमरी है, मतलब P and L balance sheet में कैसे दिखाएंगे ये, तो क्या बनाएंगे इसके लिए डायग्राम। पहले तो क्वेश्चन समझो क्या कह रहा है ये। ये कह रहा है फर्स्ट जून 2001। भाई देखो पहले तो ये पता होना चाहिए कि थर्टी फर्स्ट मई 2001 और फर्स्ट जून 2001 एक ही बात है, और एक कर रहा है इकतीस मई 2002 की बातें।
और बीच में लेके आ रहा है फर्स्ट दिसंबर। <clears throat> अब देखो ये बोल रहा है कि seventy thousand three year old cows हैं, किस दिन, thirty first May two thousand two को। अब seventy thousand three year old cows और पर यूनिट काउज की वैल्यू, तो three year old cow thirty first May two thousand two को देखो दे रखी है ना अपन को वैल्यू, कितनी दे रखी है, सिक्सटी, तो क्लोजिंग वैल्यू सिक्सटी हो गई, ठीक है। और two year old heifers purchased, ये टू ईयर आज के हैं, ध्यान रखना, मतलब thirty first May two thousand two को ये जो गाय का बेबी है ये टू इयर्स का है, ठीक है। परचेज किया था फोर्टी सिक्स में, बट अभी क्या वैल्यू चल रही है देखो, two year old animal fifty five, तो twenty five thousand into fifty five. हाँ, जब ये परचेज किया था आपने, जब ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड परचेज करे थे आपने, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को परचेज किए थे, तब ये कितने का था, फोर्टी सिक्स का। और सेवेंटी थाउजेंड ये जो हैं भाई, आज ये तीन साल का है, ठीक है, का ये तीन साल की काऊ है, तो एक साल पहले तो ये दो साल की होगी, तो एक साल पहले फर्स्ट जून टू थाउजेंड वन मतलब थर्टी फर्स्ट मई टू थाउजेंड वन, तो दो साल की काऊ की वैल्यू कितनी थी, पचास डॉलर्स। बस इसलिए ये एग्जाम में आ सकता है क्वेश्चन, समझ रहे हो, इसलिए एग्जाम में आ सकता है क्योंकि आपको कंफ्यूजन हो सकता है इसको लेके, तो इस अगर करके जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो thirty five lakh twenty five thousand into forty six, eleven lakh fifty thousand, और seventy thousand into sixty forty two lakh, और twenty five thousand into fifty five, ये मैंने एक साथ ऐड कर दिया, fifty five lakh seventy five thousand. Starting में ये वैल्यू थी दोनों की, thirty five lakh plus eleven lakh fifty thousand means forty six lakh fifty thousand थी। अब वैल्यू बढ़ के कितनी हो गई ये, तो कितने का गेन हो गया, nine lakh twenty five thousand का गेन हो गया अपने को। ये गेन कहाँ जाएगा, पी एंड एल में जाएगा। क्वेश्चन छोटा है, चाह, चाहता तो थोड़ा बड़ा बना सकता था। बड़ा कैसे बना सकता था, बोल सकता था कि भाई ये जो काऊ है ये मिल्क भी पैदा कर रही है, ठीक है। फिर और जैसे सीए वगैरह में क्वेश्चन आता है सीए फाइनल के अंदर कि भाई इस, इस डेयरी की वजह से आसपास के लोगों में कोई बीमारियां फैल गई, ठीक है ना, काऊ मान लो बीमार हो गई तो लोगों ने जब दूध पिया उस काऊ का तो लोग भी मान लो बीमार हो गए, लोगों ने मिलके सबने उठा के कंपनी पे केस कर दिया, ठीक है, कि लाओ कंपनी हमें पाँच लाख डॉलर का क्लेम कर दिया, कंपनी को लगता है कि भाई ये देना पड़ेगा, प्रोबेबल है, तो कंपनी इसका प्रोविजन बनाएगी, ठीक है, ऐसे करके बड़ा कर सकता है क्वेश्चन को उठा के। क्लियर किया? बट इसने तो थोड़ा सा दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे देखो ये nine lakh twenty five thousand का गेन है, तो इसने नाइन लाख ट्वेंटी थाउजेंड को ट्वेंटी फाइव थाउजेंड को ऐसे लिख रखा है, ठीक है, नौ लाख तीस हज़ार, तो एक ही बात है, nine lakh nine lakh twenty five thousand और nine lakh thirty thousand. Clear किया? बाकी सारी फिगर सेम है। एक चीज़ और अपन को पता रहनी चाहिए कि गवर्नमेंट ग्रांट का क्या ट्रीटमेंट होता है, किसके हिसाब से? IAS 41 के हिसाब से। अब आप बोलोगे सर गवर्नमेंट ग्रांट तो है IAS 20 में जाती है, ठीक है। अब आप मेरे को बताओ, जब गवर्नमेंट ग्रांट IAS 20 में अपन ने पढ़ा था, पढ़ लिया है अपन ने ऑलरेडी, तो ग्रांट रिलेटेड जो रिलेटेड टू असेट्स जो होती थी उसका क्या ट्रीटमेंट होता था, याद है क्या आपको? याद होना चाहिए वैसे। सर इसके दो ट्रीटमेंट होते थे, बताओ क्या क्या? कि ग्रांट रिलेटेड टू असेट्स के हम दो तरीके से ट्रीटमेंट कर सकते थे, या तो deducted from cost of assets, ठीक है, जो भी ग्रांट मिलेगी उसको कॉस्ट में से रिड्यूस कर देंगे, या फिर इसको डेफर ग्रांट मान के और धीरे धीरे पी एंड एल में डेप्रिसिएशन के रेशो में राइट ऑफ कर देते थे। ये अपन ऑलरेडी IAS 20 में पढ़ चुके हैं, दोबारा यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। अब अपन पढ़ रहे हैं IAS 41। IAS 41 government grant से रिलेटेड क्या बोलता है? भाई देखो, पहले तो ये पता होना चाहिए कि गवर्नमेंट्स फार्मर्स वगैरह को ग्रांट देती रहती है ना, फार्मर को तो ग्रांट मिलती रहती है गवर्नमेंट से, मिल सकती है बड़ी बड़ी कंपनीज को फार्मिंग के अंदर जो है, तो इसलिए ये कवर, ये गवर्नमेंट ग्रांट का मुद्दा चल रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब IAS 41 कहता है कि असेट्स जो है बायोलॉजिकल असेट्स या फिर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, बायोलॉजिकल असेट्स की बात कर रहे हैं अपन, बायोलॉजिकल असेट्स जो है उसको कोई कंपनी दो तरीके से दिखा सकती है, या तो कॉस्ट मॉडल या फेयर वैल्यू मॉडल। वैसे एम्फेसिस किस पे है? फेयर वैल्यू पे, fair value minus cost to sell. लेकिन अगर फेयर वैल्यू अवेलेबल नहीं है तो, तो cost minus depreciation minus impairment loss. बोलते हैं अगर कंपनी बायोलॉजिकल असेट्स को cost minus depreciation minus impairment loss दिखाती है, क्यों दिखाती है? क्योंकि फेयर वैल्यू अवेलेबल नहीं है। तो गवर्नमेंट ग्रांट अगर मिलती है तो IAS 20 के हिसाब से ट्रीटमेंट होगा। ध्यान सुनना, IAS 20 के हिसाब से ट्रीटमेंट होगा। और IAS 20 के हिसाब से ट्रीटमेंट क्या है कि कॉस्ट में से कम कर दो या फिर डेफर्ड ग्रांट मान लो, दोनों ऑप्शन अवेलेबल है। अगर कंपनी बायोलॉजिकल असेट्स को fair value minus cost to sell पे दिखाती है तो दो बातें हो सकती है। ग्रांट अनकंडीशनल हो सकती है, जो जनरली होती नहीं है, क्योंकि सारी ग्रांट कंडीशनल होती है। मान लेते हैं कि अगर ग्रांट अनकंडीशनल है तो जब भी ग्रांट रिसीवेबल होगी, आपको लगता है ग्रांट मिलेगी तो आप सीधा पी में क्रेडिट कर दो। आप सीधा पी में क्रेडिट कर दो, कोई कॉस्ट वॉस्ट वगैरह का चक्कर नहीं है कि फेयर वैल्यू में से कम करो, ऐसा कुछ भी नहीं लिखा, इसलिए अलग हो जाता है ये। और अगर ग्रांट कंडीशनल है तो आप इसको पी एंड एल में तब डालोगे जब वो कंडीशन जो अटैच थी वो आप फुलफिल कर दोगे। समझ में आया? मतलब सबसे खास बात क्या है कि ग्रांट को ये पी एंड एल में डलवा रहा है डायरेक्टली, ठीक है। और नॉर्मली क्या होता है, लोग बाग क्या फॉलो करते हैं, fair value minus cost to sell. तो ग्रांट जो होगी वो कहाँ जाएगी, सीधा पी एंड एल में, ठीक है। देख लो इसको। If a government grant related to a biological assets measured at cost minus depreciation minus accumulated impairment loss, तो वो IAS 20 के हिसाब से जाएगा, जो मैंने आपको अभी वापस बता दिया। IAS 20 में क्या ट्रीटमेंट होता है एसेट्स का। अगर गवर्नमेंट ग्रांट ऐसी एसेट्स के लिए मिलती है जो fair value less cost to sell पे दिखाते हैं, तो अगर अनकंडीशनल है तो जब भी रिसीवेबल होगी तब उसको आप पी एंड एल में डाल दो, ठीक है। और अगर कंडीशनल ग्रांट है तो तब पी एंड एल में दिखाएँगे जब आप कंडीशंस वो पूरी कर दोगे उसकी जो अटैच्ड है। सिंपल है स्टैंडर्ड। डिस्क्लोजर, आपको बताना है कौन कौन सी बायोलॉजिकल एसेट्स है, उसका डिस्क्रिप्शन देना है, कौन कौन सी अजम्पशन यूज करिए फेयर वैल्यू डिटरमाइन करते समय, कैलकुलेट करते समय, और ओपनिंग और क्लोजिंग वैल्यू का रिकंसिलेशन देना है। डिस्क्लोजर कोई काम का है नहीं, लेकिन फिर भी पढ़ लो। तो ये स्टैंडर्ड अपन ने क्या किया, इस तरीके से कंप्लीट किया। लगभग लगभग सवा घंटा लगा, लेकिन मेरे हिसाब से स्टैंडर्ड समझ में आ गया होगा आपको। नहीं समझ में आया तो वापस देख लेना। पूरी की पूरी डिट्टो बातें एफ सेवन की है, कुछ भी मैंने नया नहीं पढ़ाया। अगर एफ सेवन में पढ़ा हुआ होगा तो सारी बातें सेम है। देखो ये जो वीडियोज़ है इनको बनाने में रियल में बहुत टाइम लगता है, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है कि पूरी जगह से कुछ चीज़ छूट ना जाए, मतलब कि कोई क्वेश्चन छूट ना जाए, तो इसलिए सारे तीन चार मटेरियल खंगालने पड़ते हैं, तब जाके एक वीडियो बनता है, ठीक है। तो फिर भी कोशिश तो करते हैं कि भाई जितना कॉम्प्रहेंसिव हो सके वो दें। अब कुछ बातें लेकिन बुक्स में ही नहीं होती, क्या करें। अब जैसे मान लो कोई एनिमल है, वो जू में रहता है, ठीक है। अब जू वाले एनिमल्स ये स्टैंडर्ड कवर नहीं करता। IAS 41 क्या बोलता है कि हम वही एनिमल्स या प्लांट्स कवर करेंगे जो एग्रीकल्चर एक्टिविटी से रिलेटेड है। अब एग्रीकल्चर से रिलेटेड नहीं है तो वो कवर नहीं करेंगे। तो जू वाले एनिमल्स पे कुछ लगता है कि सर? नहीं लगता, अभी तक कुछ भी नहीं लगता। उसके ऊपर आपको कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क लगाना पड़ेगा। अभी किसी बुक में कवर ही नहीं है, क्या करें हम, तो इसलिए कहाँ से बताएँ, ठीक है। बाकी जितनी भी बातें होती हैं हम सब बताते हैं, ठीक है। चलिए, थैंक यू।